Hello friends, now we have to discuss our next topic, that is the protein. Right, in this protein we have to discuss that is what is amino acid. कि amino acid क्या होता है हमें वो डिस्कस करना पड़ेगा protein के स्ट्रक्चर को समझने से पहले। ओके, तो amino acid क्या होता है, इसको अगर हम देखें तो amino acid क्या होते हैं। amino acid एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जो कि कंबाइंड होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जो कि कंबाइंड होते हैं क्या फॉर्म करने के लिए, टू फॉर्म protein. Protein को फॉर्म करने के लिए ये amino acid एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि कंबाइंड हो रहे हैं protein को फॉर्म करने के लिए। अगर हम इसके generalstructure की अगर हम बात करते हैं तो इसके generalstructure में एक कार्बन होता है, एक COH होता है, कार्बन की वैलेंसी चार होती है तो हम उसको सेटिस्फाई करेंगे। उसके बाद एक NH2 group होता है और एक होता है आर ग्रुप। ये COH जो है इसको हम कार्बोक्सिल ग्रुप कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कार्बोक्सिल ग्रुप कहते हैं। NH2 को हम अमीनो ग्रुप कहते हैं। आर एक हाइड्रो एच हाइड्रोजन है और जो आर है, आर क्या होती है, इसकी एक साइड चेन होती है। ये साइड चेन होती है जो कि डिफरेंट होती है हर एक amino acid में, हर amino acid में डिफरेंट होगी ये साइड चेन। अगर हम इसकी हिस्ट्री की बात करें, amino acid की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो जो फर्स्ट amino acid जो फाइंड आउट हुआ था, फर्स्ट amino acid जो फाइंड आउट हुआ था उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम बोलते हैं एस्पार्जीन। एस्पार्जीन हमारा फर्स्ट amino acid है जो कि फाइंड आउट हुआ था 1806 में, 1806 में एस्पार्जीन फाइंड आउट हुआ था। उसके बाद फाइंड आउट हुआ हमारा सिस्टीन, और सबसे लास्ट amino acid जो फाइंड आउट हुआ वो है हमारा थ्रेयोनिन। ये थ्रेयोनिन कब कौन सी ईयर में फाइंड आउट हुआ था, 1938 में ये थ्रेयोनिन फाइंड आउट हुआ। अगर हम इसके amino acid के generalstructure की अगर हम फोकस देखें generalstructure पे, तो जितने भी amino acid, जितने भी amino acid होते हैं उन पे हमारा अमाइनो ग्रुप होता है। अमाइनो जो ग्रुप होता है ये NH2 वाला, ये क्या होता है, बेसिक ग्रुप होता है, राइट। और इसमें इस amino acid में नाइट्रोजनस कंपाउंड हो गया ये NH2। इसके साथ साथ ये बेसिक ग्रुप है, अमाइनो ग्रुप क्या है हमारा, बेसिक ग्रुप है, ठीक है, बेसिक इन नेचर है। उसके अलावा बेसिक अमाइनो लिख देंगे, बेसिक अमाइनो है ये। उसके अलावा ये जो कार्बोक्सिल ग्रुप है ये कैसा है हमारा, एसिडिक है। ये कैसा होता है हमें, एसिडिक नेचर का होता है, ठीक है। उसके अलावा इसमें एक आर चेन, are की मैंने आर के बारे में मैंने वैसे बताया था, जिससे कि आर क्या है, एक साइड चेन है जो कि हर एक, हर एक amino acid में अलग अलग होती है। उसके अलावा ये जो सेकंड कार्बन है, ये जो सेकंड कार्बन है जिससे अमीनो ग्रुप जुड़ा हुआ है, ये जो सेकंड कार्बन है जिससे अमीनो ग्रुप जुड़ा हुआ है उसको हम अल्फा कार्बन कहते हैं। फर्स्ट अगर हम इसकी नेमिंग करेंगे तो फर्स्ट ये हो जाएगा, सेकंड कार्बन ये हो जाएगा। ये जो सेकंड कार्बन है जिससे अमीनो ग्रुप जुड़ा हुआ है उसको हम अल्फा कार्बन कहते हैं। और ये जो अल्फा कार्बन है, इस ये जो अल्फा कार्बन है इसके जितने भी ये चारों बॉन्ड है वो वो ये जो चारों बॉन्ड है वो कैसे जुड़े हुए हैं, वो कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। ओके, उसके अलावा ये जो अल्फा कार्बन है ये amino acid में एसिमेट्रिक होता है। एसिमेट्रिक का मतलब इसके चारों बॉन्ड जो है वो अलग-अलग होंगे। एस्केप्ट इस ये सारे एसिमेट्रिक होते हैं, ये सारे एसिमेट्रिक होते हैं एस्केप्ट किससे, ग्लाइसिन से, क्योंकि ग्लाइसिन में ये जो आर ग्रुप है वो क्या है हमारा, हाइड्रोजन है। ये जो आर चेन है वो क्या है हमारी, हाइड्रोजन होती है ग्लाइसिन में। इसकी वजह से ये एसिमेट्रिक नहीं होता सिर्फ ग्लाइसिन में, बाकी जितने भी होते हैं वो सारे एसिमेट्रिक होते हैं। ठीक है, यहाँ, यहाँ पे ग्लाइसिन में हाइड्रोजन, आर चेन में क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा, एच लग जाएगा। ठीक है, तो उसकी वजह से ये कैराल कार्बन नहीं बन पाएगा, उसकी वजह से ये जो अल्फा कार्बन है कैराल कार्बन नहीं बन पाएगा, जिसकी वजह से ये एसिमेट्रिक नहीं हो पाएगा सिर्फ और सिर्फ ग्लाइसिन के केस में। ओके, उसके अलावा अगर हम आगे बढ़ते हैं तो पी एच सेवन पे, जहाँ पे पी एच सेवन एक ऐसा है जहाँ पे कार्बोक्सिल ग्रुप और एन एच टू जो अमाइन ग्रुप है वो आयोनाइज्ड रहते हैं। आयोनाइज्ड रहते हैं का क्या मतलब हो गया कि वहां पे ये न्यूट्रल फॉर्म में रहते हैं। पी एच सेवन एक ऐसा पीएच है जहां पे सी ओ ओ माइनस नहीं होते, सी ओ एच रहता है, और यहाँ पे N H three, N H three plus नहीं होता, एन एच टू होता है। मतलब इस पे कोई भी पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा और इस पे कोई भी नेगेटिव चार्ज नहीं आएगा। कौन सी पीएच पे, एट पीएच सेवन। तो ये जो स्ट्रक्चर, जो मैंने ये वाला जो स्ट्रक्चर बनाया है, ये वाला जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया है, ये कौन सी पीएच का बनाया है, ये मैंने बनाया है पीएच सेवन पे। ठीक है, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं अब हम। इसके बाद हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, पर क्लासिफिकेशन को पढ़ने से पहले मैं एक चीज और यहाँ पे डिस्कस करना चाहूंगी जो कि होता है peptide bond फॉर्मेशन। क्या होता है peptide bond फॉर्मेशन? इसका मतलब peptide bond कैसे बनता है। तो peptide bond कैसे बनता है हम सब जानते हैं। जब दो amino acid कंबाइंड हो जाते हैं protein बनाने के लिए, तो उनका बीच का जो बॉन्ड होता है, उनके बीच का जो बॉन्ड होता है उसी को हम peptide bond कहते हैं। क्या मैं, क्या मैंने बताया, जब दो amino acid कंबाइंड हो जाते हैं protein बनाने के लिए, तो उन दोनों amino acid के जो ज्वाइन कर रहा है, जो उनको जोड़ रहा है, जो उनको कंबाइन कर रहा है, वो वाला जो बॉन्ड है उसी को हम peptide bond कहेंगे। भाई उसको हम peptide bond कैसे कहेंगे, इसको समझते हैं अब। ठीक है, उसको समझने के लिए सबसे पहले मैं सपोज मैंने एक amino acid बना रही हूँ। एक amino acid यहाँ पे ले लिया R one C H R one N H three plus C double bond O और इधर ओ एच प्लस ये एक amino acid है, एक और amino acid मैं यहाँ पे ले रही हूँ N H H C H R two C O O minus. दिख गए आपको amino acid? ये हमारा amino acid वन है और ये हमारा amino acid टू है। अब अगर ये दोनों कंबाइंड होंगे तो जब ये दोनों कंबाइंड होंगे तो क्या निकलेगा? वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा। जब ये दोनों कंबाइंड होते हैं, ये दोनों amino acid जब जुड़ेंगे तो क्या निकलेगा? वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा। और इनका फॉर्मेशन कैसे होगा, ध्यान से देखना आप। ये वाला H मतलब ये CO और एक ये H, ये वाटर मॉलिक्यूल में निकलते हैं, ठीक है। तो अब ये कैसे जुड़ेंगे उसको आप ध्यान से देखना। हम्म, ये तो हमारा पहला amino acid हो गया, CO लिखना है इसका मुझे, तो मैं दूसरे पेन से लिख रही हूँ यहाँ पे ये N, दूसरे वाले का N है ये, ठीक है, दूसरे वाले अमीनो ग्रुप का ये N है और ये, तो ये वाला जो बॉन्ड यहाँ पे जो बना, ये बॉन्ड, ये बॉन्ड हमारा कहलाएगा peptide bond, ठीक है। अब मैं इसको एक लैंग्वेज में बता देती हूँ, आप उससे समझने की कोशिश करना। The alpha amino acid polymerize through the elimination of water molecule. The resulting CONH bond या linkage is known as peptide bond. इसमें ये क्या कह रहा है कि जो अल्फा amino acid है उस जब वो पॉलीमराइज होता है, अल्फा amino acid जब पॉलीमराइज होता है मतलब वाटर मॉलिक्यूल निकलता है, तो CO और जो NH के बीच का जो लिंकेज होता है उसी को हम क्या कहते हैं, peptide bond कहते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, protein के अंदर बहुत सारे पॉलीपेप्टाइड हम कहते हैं, तो ये पॉलीपेप्टाइड कैसे हो गए? अगर ये तो इस चेन में एक amino acid है, इस चेन में ये एक मतलब दो amino acid जुड़े एक peptide bond बना, तो इसको हम क्या कहेंगे, मोनोपेप्टाइड। अगर हम दो peptide bond मतलब ये भी अगर peptide bond बना दे, इधर एक ओ हट जाए इसका और एक एक ये भी peptide bond बना दे, तो ये क्या हो जाएगा, डाईपेप्टाइड। फिर ट्राईपेप्टाइड, ओलिगो मीन्स तीन से दस के बीच में, और ऐसे आगे बढ़ता जाएगा। तो जब बहुत सारे amino acid जुड़ते जाएंगे तो वो क्या बना देंगे, पॉलीपेप्टाइड बना देंगे। तो protein क्या होता है, protein की डेफिनेशन पूछी जाए तो protein क्या होता है, protein are the molecule that consists of one or more polypeptide chain. एक protein एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसमें एक या एक से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन हो, मतलब बहुत सारे amino acid के ग्रुप कंबाइंड हो रखे हो, उसी को हम protein कहते हैं through a polypeptide chain. Acid को हम बहुत सारे अलग-अलग बेसिस पे क्या कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। तो उनमें से कौन कौन से बेसिस होते हैं? एक तो होता है हमारा पोलैरिटी बेसिस पे। पोलैरिटी का मतलब होता है कि वो पोलर है, नॉन पोलर है। नॉन पोलर है तो उस पर कोई चार्ज नहीं होगा। पोलर है, चार्ज है, है तो कौन सा, पॉजिटिव वाला या नेगेटिव वाला, या कोई चार्ज नहीं है। उस बेसिस पे अगर हम इसको क्लासीफाई करें तो क्या हो जाएगा, पोलैरिटी के बेसिस पे। दूसरा होता है स्ट्रक्चर बेसिस पे। तो स्ट्रक्चर बेसिस पे हम कैसे क्लासीफाई करते हैं कि वो एलिफेटिक है क्या। एलिफेटिक मतलब लीनियर चेन बना रहा है। एरोमेटिक है क्या, एरोमेटिक का मतलब हो गया कोई एक रिंग स्ट्रक्चर बना रहा है, या फिर, या फिर सल्फर है क्या उसमें, मतलब सल्फर कंटेनिंग है या नहीं है, तो वो हम इसमें बात करते हैं। तीसरा हम जो क्लासिफिकेशन लेते हैं वो होते हैं न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट पे। न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने इसको दो में दिया, असेंशियल और नॉन असेंशियल। असेंशियल का क्या मतलब होता है? असेंशियल का मतलब वो होता है कोई ऐसे असेंशियल या एसेंशियल का अगर हम बेसिकली मतलब देखें तो उसका मतलब होता है कोई ऐसे amino acid जो कि हमारी बॉडी में सिंथेसाइज नहीं हो रहे, इसलिए हमें वो बाहर से चाहिए, वो हमारे लिए जरूरी है, वो असेंशियल है, उसके बिना हमारी बॉडी काम नहीं कर, मतलब काम तो करेगी पर कोई ना कोई डिजीज हो जाएगी, तो वो बहुत असेंशियल है जिसको हम बाहर से इंटेक करते हैं। नॉन असेंशियल वो होते हैं जो हमें बाहर से जरूरत नहीं पड़ती। हमें उनकी बाहर से जरूरत क्यों नहीं पड़ती? क्यों? क्योंकि हमारी जो बॉडी है उन amino acid को खुद सिंथेसाइज कर सकती है, इसलिए हमें उन amino acid की बाहर से जरूरत नहीं पड़ती, इसको हम नॉन एसेंशियल amino acid कहते हैं। तो ये जो क्लासिफिकेशन है न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट पे होता है। ओके, स्ट्रक्चर पे मैंने बताया था एलिफेटिक, एरोमेटिक और सल्फर कंटेनिंग। पोलैरिटी के हिसाब से मैंने बताया polar with no charge, polar with positive charge, polar with negative charge और नॉन पोलर। तो ये सारा जो amino acid का जो क्लासिफिकेशन है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको समझाऊंगी।